CTC के बारे में आइए आज हम जानते हैं पूरे डिटेल में। आप जानते हैं कि आजकल लगभग सभी बड़ी कंपनी अपने कर्मचारियों को CTC ऑफ़र करती है, लेकिन क्या होता है CTC और CTC की फुल फॉर्म क्या होती है, इसके बारे में आम इंसान नहीं जानता है। लेकिन जो लोग CTC के बारे में जानते हैं वे भी सोचते हैं कि आखिरकार एक कंपनी अपने एम्प्लॉय को CTC क्यों प्रदान करती है, इससे क्या लाभ होते हैं। तो इस वीडियो में इससे रिलेटेड मैं आपको वीडियो लेकर आई हूँ। इस पोस्ट में हम CTC क्या है, CTC की फुल फॉर्म क्या होती है, एक बड़ी कंपनी अपने एम्प्लॉय को CTC की सुविधा क्यों प्रदान करती है, जैसे सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। CTC की जो फुल फॉर्म होती है कॉस्ट ऑफ कंपनी, हिंदी में इसे कहते हैं कंपनी को लागत। आमतौर पर कॉस्ट ऑफ कंपनी के लिए CTC का इस्तेमाल छोटे रूप में किया जाता है। किसी कंपनी में काम करने वाले कर्मचारी को जो भी कुल वेतन होता है उसका टोटल वेतन मिलता है। उस टोटल सैलरी पैकेज के लिए CTC टर्म का इस्तेमाल किया जाता है। CTC का मतलब है कि कोई कंपनी अपने एम्प्लॉय पर एक साल में कितना धन खर्च करती है। यदि आप सरल शब्दों में समझना चाहें तो ये भी कह सकते हैं कि CTC से आशय उस धन से है जो एक कंपनी अपने कर्मचारी पर एक साल में व्यय करती है, यानी कि खर्च करती है या इन्वेस्ट करती है। CTC कर्मचारी को मिलने वाली ग्रॉस सैलरी प्लस कर्मचारी को कंपनी के द्वारा मिलने वाले अतिरिक्त लाभ, CTC बराबर प्रत्यक्ष लाभ प्लस अप्रत्यक्ष लाभ प्लस बचत योगदान। इसी प्रकार आप समझ सकते हैं कि कोई भी कंपनी अपने एम्प्लॉय यानी कि कर्मचारी को दिए जाने वाले वेतन के अलावा जो भी सुविधाएं अपनी कंपनी प्रदान कर रही है, उन सुविधाओं पर कितना धन खर्च हो रहा है, टोटल को जोड़कर CTC अमाउंट का आकलन किया करती है, यानी कि आकलन मतलब गणना करती है, यानी कि जोड़ती है, समझती है। CTC अमाउंट में कर्मचारी को मिलने वाला वेतन और कंपनी द्वारा दिया जाने वाला अतिरिक्त लाभ भी शामिल होता है। ध्यान देने वाली बात यह है कि कर्मचारी सीधे CTC राशि प्राप्त नहीं कर सकते हैं, बल्कि उसमें कुछ सुविधाएं होती हैं जो उनको एम्प्लॉय को प्राप्त होती है कंपनी के द्वारा। इसके आगे हम हम समझ लेते हैं कि एक CTC जो अमाउंट होता है उसको कैलकुलेट कैसे करते हैं, यानी कि निकालते कैसे हैं। तो CTC अमाउंट को कैलकुलेट करना बहुत आसान है, अगर आप समझ सकते हैं तो ध्यान से इस वीडियो को देखिए और समझिए। कर्मचारी को कंपनी से मिलने वाले वेतन के अलावा जो सभी अतिरिक्त लाभ दिया जाता है, सभी का खर्च मिलकर CTC अमाउंट निकाला जा सकता है। मान लीजिए कोई कंपनी अपने किसी कर्मचारी को एक महीने में बीस हज़ार रुपये वेतन और ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये की अतिरिक्त लाभ ऑफर करती या देती है। इस प्रकार उस कंपनी का जो उस कर्मचारी के लिए cost of company amount total होगा इकतीस हज़ार पाँच सौ रुपये होगा। आइए अब इसे निकालना सीखते हैं।
एक तरफ कर्मचारी को मिलने वाला वेतन और अतिरिक्त लाभ है, तो एक तरफ उसका राशि है कि कितना कितना दिया गया, कैसे कैसे उन्हें टोटल जो उनका अमाउंट था कॉस्ट ऑफ कंपनी यानी कि CTC कैसे उन्हें प्राप्त हुआ। जो उसका मूल वेतन था, जो मिलने वाला वेतन था वो था बीस हज़ार, उसमें मनोरंजन भत्ता दो हज़ार, मकान किराया भत्ता दे दिया गया तीन हज़ार, चिकित्सा बीमा पाँच हज़ार, पीएफ पंद्रह सौ रुपये, कुल राशि इकतीस हज़ार पाँच सौ। CTC अमाउंट प्लस मूल वेतन प्लस अतिरिक्त लाभ, CTC अमाउंट बीस हज़ार प्लस ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये, CTC अमाउंट इकतीस हज़ार रुपये टोटल हो गए। यानी कि इतने रुपए आपको मिले कंपनी की तरफ से उतनी सुविधाएं देने के बाद। कंपनी अपने एम्प्लॉय को CTC में क्या बेनिफिट्स प्रदान करती है, CTC में कर्मचारी को किस तरह का अतिरिक्त लाभ मिलता है, अब इसके बारे में भी जान लेते हैं। ये समझना आपके लिए अति आवश्यक है क्योंकि आप भी एक एम्प्लॉय हो सकते हैं जो इस वीडियो को देख रहे होंगे। हर एक कंपनी का एक अलग-अलग CTC होता है, ज़रूरी नहीं है कि किसी कंपनी का एक हो, सबका अलग-अलग एक CTC होता है। हर एक एम्प्लॉय के काम, अनुभव और कंपनी के प्रति निष्ठावान होने के गुण को देखकर भी कंपनी उसका CTC अमाउंट तय करती है। आइए अब जान लेते हैं CTC में मिलने वाले बेनिफिट्स यानी कि लाभ कितने होते हैं और कैसे कैसे मिल सकते हैं आपको। ज़रूरी नहीं कि इसमें जो दिए गए हैं वही सेम आपको बेनिफिट्स मिले, कुछ अलग भी इसमें कंपनी जो बेनिफिट्स है वो देती है आपको। यानी कि देख लीजिए इसमें है ऑफिस आने जाने के लिए मुफ्त टैक्सी की सुविधा दे सकती कंपनी आपको CTC में, कर्मचारी की मेडिकल लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम का भुगतान कंपनी द्वारा करना, कर्मचारियों को इंटरेस्ट फ्री लोन्स की सुविधा प्राप्त करना, मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए फंड देना। इसके अलावा कंपनी चाहे तो बहुत से एक्स्ट्रा बेनिफिट्स को अपने CTC में शामिल कर सकती है। हर कंपनी वैसे अलग-अलग ही शामिल करती है।